सम्भव नहीं है श्री राधारानी की कृपा के बिना लेकिन उन्होंने त्रिष्ट से कहकर राधारानी के कृपा से उन्हें गोलोग ले गए और रास में रास के दर्शन कराए देखे ये बहुत ज्यादा उची भक्त की टेर है कि कोई रास के दर्शन कर सके और उन्होंने का जा पुँचे को लोग के ब्रिंदा बना नरसी रास रचायों रास रचायों है जा पुँचे को लोग के ब्रिंदा बना नरसी रास रचायों रास रचायों है पुगरू घमक बजावे प्रेम मनन गुण गायों रास रचायों है ताल प्रदंग शांक दुनि सोः जा लर मेन बजायों रास रचायों है मान तान सुरतान देट जमान मान सुरताल भेट मजद अदबुद नाच दिटायो विरास रचायो विरास रचायो है सेनमक बेन मुदीश मन देन सेनमक बेन मुदीन दमन हरक हरक च दिटायो विरास रचायो विरास रचायो है हरी पहुंदे को लोक बिना बन नरती रास रचायों के रास रचायों है रास में जो ही हो कहने लगे और जो हो आगे पूछे तो शाम सुपतर को लगा नादा नानी बोदी आज रास भी ये कौन है अचानक किसी को देखेंगे तो आपका ध्यान उदर जाएगा हरी कुछे हर सो मुक मुलकत सका कहां तेर आयो तिरास रचायों है तिरास रचायों है तिरास रचायों है दर कुछ राट बास जूनागड नर सीनागड आयो सिरास रचायो है दिशीव के बचन सुनत करुणानी नर सीकंड लगायो दिशीव के बचन सुनत करुणानी नर सीनागड बास रचायो है वीचे हरीतियों के दारों खड़ीजेहरी तियों के धारो नागरियजस गायों किरास रचायों है जा पोचे को लोग मृतावन नर सी रास रचायों जा पोचे को लोग मृतावन नर सी रास रचायों मैं ही रास रचायों वोलो तो नर्सी मेंता चुक करके बोले कि यह आपका ही भगत को यहां आया है आपस में आढद पड़ी पक्की भई पिछान कागद दीजो द्वारिका सावलसा सहनान वहां से उन्होंने अपना नाम नर्सी जी के ठाकुर का नाम क्या हुगा? सावलसा सावलसा भोलते हैं आपको नर्सी जी की याद आजाती है जैसे मीरा भाय के गिर्धर नागर जैसे सावलसा पिछान प्रथमैले हुंडीलिकी सोग्रभु दीन सरकार राणी होकर पाणी पायो दियो गले का हार मंडलीक राजा निम्यो जान प्रसी ओ संत बक्तन के कारण प्रभु ऐसे किये अनन्द अशरन शरन दयानिदी दीन बंद महराज सुखसारन भजिये सदा रे सब का अब आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा कि इतने कारियों ने इतने कारियों जितने हुंडी सिकारी राख के दार दिया अगर मैं उतनी पूरी कथा कहने लगोंगी तो शयरतीन के जगे च्छै दिन लग जाएंगे इसलिए आप समझ जाएए कि उनकी हुंडी सिकारी उनका राख के दारा दिया रानी खार तक पानी पिलाया नर्सी जी के हर कारज में कौन आया सामरसा लेकिन यह आपन जिस कारज में भाग मरने में सामरसा है अपन उस कथा को कहते हैं लेकिन आप कहेंगे कि इतनी जगे ठाकुर आ गया हमारे क्यों नहीं आता लेकिन हम अपना जीवन उसके हवाले नहीं करते हैं हमारा जीवन उसक तू कर ले और तेरे को जो मेरे जीवन में करना हो वो सारा का सारा तू मेरे को संभाल आपनस अमरपन उसे ही कहते हैं मेरे हर कारज का जिम्मेदार ठाकुर मेरे हर चीज का जिम्मेदार ठाकुर और इसके लिए एक ज़रा सा मुझे बहुत पसंद है वो भजने ले लेते हैं उसके बार आगे मुझे जीवन तेरे हवाले किया जीवन तेरे हवाले जीवन तेरे हवाले किया जीवन तेरे हवाले विश्वास नहीं है तो तोरे आगद में लिखवाले विश्वास नहीं है तो औरे गागत पे लिखवाले जीवन तेरे हवाले ही अजीवन तेरे हवाले विश्वास नहीं है तो औरे गागत पे लिखवाले अपने और परायों को हमने पहचान लिया है तू ही भरोसे के काबिल है हमने जान लिया है अब तू ही अपना ले विश्वास नहीं है तो तोरे गागत पे लिखवाले विश्वास नहीं है तो तोरे गागत पे लिखवाले तरदर की ठोकर खाना अब हमने छोड़ दिया है तरदर की ठोकर खाना अब हमने छोड़ दिया है छोड के फारे रिष्टे नाता तुमसे जोड़ लिया है पर जब चाहे अजमाले जब चाहे अजमाले जब चाहे अजमाले जब जाने दिश्वा सुननी है तो कोरे खावच में लिखवाले क्या हो तेरी ही रह्मत पे चलता ये घर बार हमारा तेरी ही रह्मत पे चलता ये घर बार हमारा नहीं भरोसा और किसी का हमको तेरा सहारा सेवाओं में अपनी लगा ले अपनी लगा ले और जीवन तेरे हवाले किया जीवन तेरे हवाले इश्वास में ही रेको औरे खाथ पेल लिखवाले क्या हो तास बने तेरे चरणों के सेवा करे तुम्हारी चिठी आई तेरे नाम की तु ही जान मुरारी चिठी आई तेरे नाम की तु ही जान मुरारी तु ही इसे समाले विश्वास नहीं मैं तो तोरे खाथ पेलिखवाले विश्वास नहीं मैं तो तोरे खाथ पेलिखवाले जीवास नहीं मैं तो तोरे खाथ पेलिखवाले विश्वास नहीं मैं तो तोरे खाथ पेलिखवाले जीवास नहीं मैं तो तोरे खाथ पेलिखवाले दिश्वास नरीने तो औरे भाग चुपेर ग्यो भगत बचल ब्रेबु सारे पबकाद राम जी भारे थमकाद नानी बैदे माई रे रिठापुर जी मैला फीता राम जी मैला जै जै नारायन सरी ओ जै जै नारायन सरी जै जै नारायन सरी यह एक शेनागर भगत की कथा होती है जो अपना पूर्न हवाले कर देता है और उसे कहता है तरको विश्वा सब राष्ट रिष्टे नाते छोड़ दी है हम आपको भी कह रहे हैं आपको लगेगा कि यह आसी कता सुनी की घर जा के बोलना पनेगा सब रिष्टे नाते तोड़ दी है मतलब भीतर से उपर से नहीं भीतर से सब रिष्टे नाते तोड़ नहीं पड़ेंगे आप तोड़े चलना तोड़े तूटे गाई तो पहले से तोड़के अंदर से हम ठाकोर को अपना लें और ठाकोर के जनों को अपना लें यही नर्सी जी ने हमें शिक्षा दी कि हम तो तेरे हवाले कर चुके हैं इसलिए इसलिए बताया कि हमारी जो चिठी आएगी मायरे की वो सारी की सारी तुमको ही भरनी है नर्सी जी की दीकरी नानी बाई नाम प्याही स्री रंग के घराम नगर अंजार सुप्राम जासु सुता के लगन रो स्री रंग कियो उचाव न्योंतो सकल विरादर इनागर कुलको भाव माग कृष्ट प्रिव सत्त में कुमकुम पत्र लिखाए बाई बन भेडा हुया अकमा सब भेडा हुगे ना जाहा जम दही पिचाव प्रतम लिखे गण ईशकों पुनिजू नागर जान ता पीछे सब जीत में अरु सब जान कुछाण पंच लिखी बव पत्रिका गमने निजनिजधा देन लगे काशीद कून लेले सब कोना काशीद मतलग सबने बिट करके पंच सब बिट करके पत्रिका लिखी कि हमारे ब्याम अड़ा है आप सब आईए आप लोगों को सबसे पहले पत्रिका मिल गई मायरे की मिली लेकिन आज नर्सी जी के मायरे की आज न्योता दिया गया है कि भई नगर अन्जार से सब पंच लोग बैठे और पत्रिका लिखी और फिर नर्सी जी को लिखी कि पहले तुन नियाल बेजना पर तो नर्सी जी की पत्रिका विप्रकोक्लिया नाम के एक ब्रामन के हाथ में दी और जुनागड अधिबेगते लेकर आयो साथ जुनागड वो पहुचा अब कैसे वा कुंकुं पत्रहात में लियो नामी बैसों मिलवा गयो जाए कोकले ऐसी कही जुनागड हूँ जासु सरी जुनागड हूँ जासु सरी सुनकर मतो कियो परिवार नर्सी आया हुए कुआ सब परिवार जन्होंने मिलकर के सोचा की यह तो बड़ी मुसिबत हो जाएगी तो क्या करें अगर वो आये वो तो सुझा स्वामी है तो वो आएंगे तो हमारी तो इतनी अरभपती के घर में बड़ा खराक लगेगा मारी बदनामी होगी मोड्यो शंक बजातो आसी लोग करेगा अपनी हासी ऐसो करो सकलमन भावे नर्सी चूना गड रह जावे तब डोकरी मतो उपायो रहे डोकरी मतो उपायो लगु पुत्र नारान बुलाओ या नारान है दर्शनकरी जिगारान बुलायो अनमिल सूझ गगावोभाई अनमिल सूझ मगावोभाई उनके मिले नापनी हाई दोकरी इब को लिदानन नहीं बुलाणो है कोई बात को ये एक एक ए आपा आ उपाये हैं, इतनी सॉवज लिख दियो, इतनी सॉवज लिख दो, बकनटको एक है नहीं, बेल लेकर आनी सकती, सर्मा मर्ता आसी नहीं, तैसक बैठो, और इतनी लिखो मायरे की चीजे, वो सॉज बतर चीजे, वो लेकर ही नहीं आ सकेगा, सासूनन दोर जोरन जिठाणी सब मिल पैठी आएके त्वात कलम का कदमंगवाए लेककलियो बुलाएके वेले क्या लिखेंगे सवा पच्छिस मन लिखो सुपारी सवा पच्छिस मन रोरी सवा पच्छिस मन लिखो सले ओ और मिवा की बोरी हजार थान मैं मोने लिख दो हजार थान मैं मोने लिख दो साल दुसाला कापड़ ठटा कर दर सीरा व्याई भकता वर्च बापड़ा यह तो हसी उडाने की बात हो गई इस अजार मोरा थान को बंगता है वाटा को लिखता है क्यों भाटा लिखा वाटा लिखा वाटा लिखता है सिर्फ फोड़ो कि थेंती जी ल्याकोई इसे कोई पास भाटा लिख दिया कागत में दोई भाटा लिख दो यूं उठ बैठी डोकरी भागत में दोई भाटा लिख दो यूं उठ बोली डोकरी भागत बचल प्रभुकाने का बुकाने रामजी चाने का बलका नानी बैरे मारे रिठातुर जी लेला रिठा रामजी लेला जै जै नाराहिन हरी जै नाराहिन हरे इतना सामान देखकर के वोई बेटी के सामने अगर उसके पीहर में इतना सामान लिखते वे इसको किल्दी बड़ी बात हो जाती इसको ऐसा लगा कि इतना तो मेरा पी उलाएगा ही नहीं इतना तो मेरे पिताजी लाही नहीं सकेंगे तो उन्होंने बुलाया कोख लेगा और क्या का नानी बाई बोली थे तो लिख कोई थी मारे तो सुसराजी कर आजो ही मती मारे तो ससराजी कर आजो ही मती मारे तो सा सूने माए रानी क्या तरामजी माघे रानी क्या माहेरो जुड़े तो लेकर आजो भली बात माहेरो जुड़े तो लेकर आजो भली बात